स्वागत है मित्रों आप सभी का आपके अपने YouTube channel electronic study पर। बात करेंगे आज अपने इस वीडियो में हम हिन्दी शिक्षाशास्त्र के भाग 3 के बारे में। लैंग्वेज साइंस क्या होता है, जब आप हिन्दी शिक्षाशास्त्र की बात करते हो वहाँ पर हम बात कर रहे थे। आप जो इसके और वीडियोज़ हैं उनको आप यहाँ आई बटन के लिंक से भी आप प्राप्त कर सकते हो। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट बनी हुई है, अब लास्ट में सबसे आपको 3 वीडियोज़ दिखेंगे, वहाँ से भी आप यहाँ के फर्स्ट और जो सेकंड पार्ट है इस हिन्दी शिक्षाशास्त्र के उसे आप देख सकते हो। तो बात कर लेते हैं यहाँ पर हम आज क्या कुछ बात करने वाले हैं उसके बारे में। तो मानक भाषा के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके थे कि एक मानक भाषा का मतलब क्या होता है जब आप एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज को डिफाइन करते हो। मानक रूप क्या है वो भी हम आपको बता चुके थे। हम सभी लोग मिलकर इसे समझे थे कि एग्जैक्टली आप जब एक स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करते हो किसी भी लैंग्वेज की तो वो क्या होती है या उसे आप कैसे डिफाइन करोगे। ठीक है, हम आ गए थे अपने मानक भाषा के तत्वों पर। ये था हमारा जो है आज का प्रकरण। अगर मैं बात करूं या प्रकरण है आप कह लो, अगर मैं बात करूं कि कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जो कि एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज में हमें देखने को मिलेंगे, सबसे पहले बात आती है यहाँ पर व्याकरणिक साम्यता। आपको मैं बता दूं, साम्यता आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि पहले से ही इनके डिसाइडेड ग्रामर के कुछ आपके वर्ड्स, कुछ अल्फ़ाबेट्स होते हैं, कुछ नियम कानून होते हैं, उनमें साम्यता देखने को मिलती है। उन सेट ऑफ रूल्स रेगुलेशंस के आधार पर ही हम चीज़ों की स्टडी कर रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं। और कहीं ना कहीं हर एक जब आप सब्जेक्ट को लेकर के बात करते हो तो उसमें उसकी ग्रामर, जैसे इंग्लिश की ग्रामर को लेकर के बात करो, हिंदी का ग्रामर वाला पोर्शन हो गया, वो आपको देखने को मिलेगा। ऐसे ही स्वायत्तता की बात आती है तो स्वायत्त होना, फ्री होना, ये चीज़ आप इसके तत्वों में एक रख सकते हो। ऐतिहासिकता, ऐतिहासिक है ये चीज़ें काफ़ी पहले से चली आ रही हैं। आप ये भी देखते रहे होंगे कि इसमें आपकी जो है गद्य पद्य की रचनाएं या फिर कई अगर आप हिंदी विधाओं की बात करते हो तो वो भी हम इसमें लिखते चले आए हैं। केंद्रोन्मुखता, कहीं ना कहीं से केंद्र की तरफ उन्मुख होना, जो एक इसका उद्देश्य है उसकी तरफ उन्मुख होना, जो ऑब्जेक्टिव है उसे फुलफिल करना कि एग्जैक्टली हम किस चीज़ को लेकर के चल रहे हैं और क्या चीज़ हमें पूरा करना है। तो ये तत्वों में आप इसे भी इंक्लूड कर सकते हो, रख सकते हो। बहुसंख्यक प्रयोगशीलता भी देखने को मिलती है हमें। यहाँ में अगर मैं बात करूँ तो सर्वविध एक रूपता, मतलब हमको यूनिफॉर्मिटी देखने को मिलेगी। आप हिंदी की ग्रामर को लेकर के यहाँ पर बात करो, चाहे यूपी में, चाहे आप अगर साउथ इंडिया में जाओ तो ठीक है, आप यही बोलोगे कि इसमें 52 है वर्णों की संख्या, इसमें आपके 11 है स्वर, या मूल आप स्वरों को लेकर के बात करते हो इसमें व्यंजन है आपके जितने भी आप बोलो 41 बोल लो ऐसे में, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी निकल करके हिंदी भाषा के रूप में आपको देखने को मिलेंगी। सहजता या बोधगम्यता, आसानी से जो है सहज है, इजीली हम अंडरस्टैंड समझ सकते हैं, इसे जो है ग्रहण कर सकते हैं, एसिमिलेट या आत्मसात कर सकते हैं चीज़ों का, इनके जो कॉन्सेप्ट हैं और इनकी जो बातें हैं, ठीक है, इनके या फिर जो नियम कानून है या फिर इनके जो कौशल है, उन चीज़ों के बारे में अगर आप बात करते हो। उम्मीद करते हैं कि इनके तत्वों में आपको बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आई होंगी। एक टॉपिक पर हम आते हैं, उसका नाम है भाषा अधिगम और अर्जन। अधिगम लर्निंग की बात करते हो, अर्जन उसे एक तरीके से एक्वायर करना, क्या है ये चीज़ें। अधिगम का मतलब होता है सीखना या लर्निंग। मैंने आगे लिख रखा है इसमें कि जिससे आसानी से समझ में आए। यहाँ पर एक पॉइंट में डिफाइन किया गया है लर्निंग को या अधिगम को कि अनुभव व परिवेश व परिस्थितियों के कारण जो हमारे एक्सपीरियंसेस होते हैं, जो आसपास का वातावरण है, जो हमारी सिचुएशन होती है, हमारी स्थिति परिस्थिति होती है, उसके कारण व्यक्ति के व्यवहार में जो होने वाला परिवर्तन होता है, यानी ह्यूमन बिहेवियर में जो भी चेंजेस देखने को मिलते हैं उसे हम अधिगम कह देते हैं, उसे हम लर्निंग कह देते हैं। जरा समझिएगा कि यहाँ पर अधिगम को कहा क्या गया है। आप इसे ऐसे भी डिफाइन कर सकते हो कि अधिगम के द्वारा व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन हमें देखने को मिलता है। आपने कुछ अच्छी ज्ञान की बातें, कुछ ऐसी बातें, कुछ व्यवहारिक बातें हमसे सीखी, कहीं ना कहीं अगर वो आपके कहते हैं ना दिलो दिमाग पर असर करना, अगर वो कर गई, आपको चीज़ें समझ में आ गई, तो अगर आप मान लीजिए अभी आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो, अभी इस समय माहौल जो है आप जानते हो बहुत सही नहीं है, बिल्कुल सही नहीं है, आप ये भी ऐसे में कह सकते हो बाहर का माहौल। तो ऐसे में अगर आप बैठे हो घर ही में और मैं आपसे बोलूँ आप पढ़िए, और अगर ऐसे में आप चीज़ नहीं कर रहे हो और मान लीजिए कि आप पर वो चीज़ असर कर गई जो मैं बोल रहा हूँ, फिर तो भैया परिवर्तन, फिर तो आपके व्यवहार में चेंज, कहीं ना कहीं आप समय दोगे, जो भी बैठे हो 1 2 3 घंटा 2 घंटा ही सही, लेकिन आप अपनी पढ़ाई पर समय दोगे, ठीक है। मैं बताता हूँ कि तारतम्यता नहीं छूटनी चाहिए, एकदम से पूरी तरीके से चलनी चाहिए, ठीक है। आप अपना सीक्वेंस बनाए रखें, पढ़ाई का जो एक लय है आपका वो चलता रहे। तो ऐसे में यही है अधिगम जो आपके कहीं ना कहीं व्यवहार में परिवर्तन ला देगा या जो है व्यवहार में परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। ऐसे ही यहाँ पर भाषा अधिगम को लेकर के इन्होंने बोला है कि भाषा को सीखना, ये है भाषा अधिगम। आप जब लैंग्वेज लर्निंग की बात करते हो तो भाषा को ही सीखना भाषा अधिगम कहलाता है। अब आगे इन्होंने क्या लिखा है, इन्होंने लिखा है कि भाषा के कौशलों यानी कि जो स्किल्स होती हैं उन पर अधिकार प्राप्त करके उनके परिवेश व परिस्थितियों के अनुसार प्रयोग व व्यवहार करना ही भाषा अधिगम है। आप समझ रहे हो, मतलब भाषा के स्किल्स जो भी होते हैं। अब भाषा के कौशल कौन से होते हैं, सुबोपाली करके आप बोलते हो उसे, क्या बोलते हो आप उसे, सुबोपाली, ये बोलते हो आप इसे। ये क्या है आपका, जब आप सुनने बोलने को बात करते हो, ये पढ़ना है और ये लिखना है। इसे ही इंग्लिश में आप LSRW भी कह देते हो। Listening, speaking, reading and writing, ये आपका सीक्वेंस यही होना चाहिए। अगर आप सीक्वेंस गड़बड़ करते हो तो फिर दिक्कत है, ठीक है। जो कौशलों को जानने का या बच्चों के द्वारा या प्राथमिक स्तर पर बच्चों के द्वारा सीखने का जो आपका एक क्रम है वो LSRW ही होता है, ठीक है। तो इसमें वही लिखा हुआ है कि व्यवहार ही भाषा अधिगम है। बालकों में भाषा को ग्रहण करने की सहज प्रवृत्ति होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके शिक्षा शास्त्र में सीधे सीधे क्वेश्चन दे देता है कि बालकों में इनमें से कौन सा कथन सही है, फिर दे देगा बालकों में भाषा को ग्रहण करने की प्रवृत्ति स्वाभाविक होती है, सहज होती है, और फिर वही आपका स्टेटमेंट जो है वो क्या होगा। भाई शिक्षा शास्त्र में सवाल ऐसे ही तो बनते हैं, ठीक है। बालक का भाषा ज्ञानार्जन सामाजिक भाषाई परिवेश पर निर्भर करता है। वो क्या अर्जन करता है, वो क्या सीख रहा है, जो आसपास का जो भाषाई परिवेश है, लोगों की लैंग्वेज कैसी है, घर की लैंग्वेज कैसी है, ठीक है। एक फॉर्मल तरीके से लोग बोलते हैं या एक इनफॉर्मल तरीके से, वैसे भी परिवार में अनौपचारिक तरीके से या इनफॉर्मल लैंग्वेज ही यूज होती है, ठीक है, जिसे हम स्लैंग लैंग्वेज भी कहते हैं या बदजुबानी भाषा बोलते हैं, SLANG, ठीक है, या बदजुबानी है कि कैसा है तू और तू और क्या कर रही है, ये वो, जो ऐसी लैंग्वेज होती है जो हम अपने आम शब्दों में ऐसे बोल रहे हो घर में, मित्र में, परिवार में, वो आपकी अनौपचारिक भाषा होती है। CTET में आपका सवाल आया था कि हम अपने आपसी व्यवहार में किस प्रकार की भाषा का प्रयोग करते हैं, वो अनौपचारिक भाषा होती है, इनफॉर्मल होती है, ठीक है। जो ऑफिस की बात हो गई, अपने कॉलेज में अपने बॉस के साथ में जो आप लैंग्वेज यूज़ करते हो वो फॉर्मल लैंग्वेज होती है, वो औपचारिक भाषा होती है। परिभाषाओं को लेकर के अगर बात की जाए यहाँ पे, तो सीखना जो है वो व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। ये है बुरहस्ट फ्रेडरिक स्किनर की परिभाषा, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ, इन्होंने बोला उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया बोला बिहेवियर को, सॉरी लर्निंग को। सीखना आदतों, ज्ञान व अभिवृत्तियों का अर्जन है। बहुत बार ये आपका स्टेटमेंट ही है, CTET, BTC, DElEd, आप UPTET, किसी में भी पेपर में बात करो, ये वाले जो स्टेटमेंट्स हैं ये आपको अक्सर देखने को मिलेंगे। ये वाले स्टेटमेंट, ये वाला स्टेटमेंट क्रो एंड क्रो महोदय का जो है, ठीक है, कि सीखना जो है वो आपकी हैबिट्स को लेकर के आपके नॉलेज, जो अभिवृत्ति, जो आदतें होती हैं, उन्हीं का अर्जन है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, इसमें लिखा है भाषा अधिगम में व्यक्तिगत भेद पाए जाते हैं। मतलब कहने का ये है कि अगर मैं सीख रहा हूँ, कोई एक और बच्चा अगर सीख रहा है, मैं स्टूडेंट हूँ वो ही स्टूडेंट है, तो दोनों में सीखने का जो एक पैटर्न होगा, जो एक तरीका होगा वो अलग होगा। हो सकता है वो ज़्यादा सीख ले, मैं कम सीख पाऊँ, ये सारी चीज़ें भी देखने को मिलेंगी। तो इसलिए हम उसको क्या बोल देते हैं, इंडिविजुअल डिफरेंशियलिटी, व्यक्तिगत विभिन्नता बोल देते हो आप, इसे ही व्यक्तिगत भेद बोलोगे। प्रायः बालिकाएं बालकों की अपेक्षा भाषा को बोलने की दृष्टि से जल्दी सीख लेती हैं। अच्छा, ये साइकोलॉजी आपकी कहती है कि जो लड़कियां हैं वो ज़्यादा सीखती हैं लड़कों की अपेक्षा, ठीक है। ये बाकायदा एक्सपेरिमेंटल चीज़ है, एक्सपेरिमेंट करके एंड आफ्टर that यहाँ पर बताई गई हैं। वह जो क्या बोलती हैं उनमें अधिक शब्द पाए जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, वो जो भी बोलती हैं लड़कियां, आप कहते हो ना कि लड़कियां बोलती बहुत हैं, तो वास्तव में ये साइकोलॉजिकल चीज़ें हैं। और ऐसे में ये कहा गया है उनमें अधिक शब्द पाए जाते हैं और ये कहा गया है कि भाषा अधिगम की बात भी उनमें ज़्यादा होती है। भाषा अधिगम में क्रियाशीलता, सक्रियता का बहुत महत्व होता है। भाषा अधिगम को आदत निर्माण की प्रक्रिया भी कह सकते हैं। आप अगर ये चाहो कि आप उदासीन हो करके फिर कोई लैंग्वेज आप सीखो या आप सीख पाएँ, तो ऐसा बहुत मुश्किल होता है। आप में आपका सक्रिय होना बहुत ज़रूरी होता है। आप क्रियाशील रहें, आप कहीं ना कहीं से करके कोई चीज़ सीख रहे हो, क्रियाशीलता भी, एक्टिवनेस भी बहुत ज़रूरी होती है जब आप लैंग्वेज लर्निंग की बात करते हो। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, कुछ आपकी भाषा अधिगम की कुछ कठिनाइयाँ होती हैं, जैसे सीखने और वातावरण की पृष्ठभूमि। वातावरण कैसा है वो ज़रूर प्रभावित करेगा आपकी अधिगम को। अगर सही है, शांत वातावरण है तो अच्छे से आप सीख सकोगे, पहली चीज़। दूसरा है दैहिक विकार। अगर कुछ आप में दोष है, हाथ पैर में प्रॉब्लम है, कुछ भी है, मुख में विकार है, तो भी दिक्कतें आएंगी। संकोची स्वभाव का होना भी कहीं ना कहीं से, भयभीत होना भी कहीं ना कहीं से आपके अधिगम को प्रभावित करेगा। मानसिक विकृति है, कुछ बच्चे होते हैं जो मेंटली रिटार्डेड होते हैं, मानसिक रूप से पीछे पिछड़े बालक होते हैं जो, ठीक है जी। अगर आप में कॉन्फिडेंस नहीं है, सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है तो भी दिक्कत है। शब्द वाक्य का अगर आपको सही से अर्थ ज्ञान नहीं है तो भी भाषा को सीखने में ध्यान दीजिएगा, या भाषा अधिगम में आपको कठिनाइयाँ देखने को मिलेंगी। दोस्तों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है टेलीग्राम चैनल की, वहाँ से आप ज़रूर जुड़ जाइए। आपको मैं वहाँ पर वीडियोस, आपकी PDF files, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है वो मैं भेज दिया करता हूँ। स्क्रीन पर आ रहे आप 3 वीडियोस को देखें ज़रूर। ये पार्ट 1 है हिंदी पेडागॉजी का, ये दूसरा भाग है आपका शिक्षा शास्त्र का। और हम आपसे मिलते हैं एक और वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। एक और वीडियो में जल्दी ही हाजिर होंगे। शुक्रिया आप सभी का, तब तक के लिए।